Good morning learners, in our today's video we are going to talk about past perfect continuous tense. हमारे आज के क्लास में हम लोग जो है वो PAST PERFECT CONTINUOUS TENSE के बारे में जानने वाले हैं। So without more further delay let's start our today's video. So what is PAST PERFECT CONTINUOUS TENSE? PAST PERFECT CONTINUOUS TENSE, also known as PAST PERFECT PROGRESSIVE TENSE, shows that an action that started in past continued up until another time in the past. Means PAST PERFECT CONTINUOUS TENSE, जिसे हम PAST PERFECT PROGRESSIVE TENSE के नाम से भी जानते हैं, वो बात करता है एक ऐसे एक्शन के बारे में जो पास्ट में कंटिन्यू था और पास्ट के किसी सर्टन टाइम पीरियड में वह ख़त्म हुआ है। इससे पहले हम लोगों ने प्रेजेंट PERFECT CONTINUOUS TENSE के बारे में पढ़ा हुआ है। हमने प्रेजेंट PERFECT CONTINUOUS TENSE के बारे में क्या पढ़ा था? तो it talks about an action that has started in past and continued in present time. Means present PERFECT CONTINUOUS TENSE के बारे में क्या पढ़ा था कि वो सिंपली एक ऐसा सेंटेंस होता है या फिर एक ऐसा एक्शन बताता है जो पास्ट में शुरू हुआ है और प्रेजेंट टाइमलाइन में अभी भी चल रहा है। जैसे I have been teaching since 2006, मैं 2006 से पढ़ा रहा हूँ। सो ये एक ऐसा एक्शन बता रहा है जो पास्ट में शुरू हुआ था और प्रेजेंट टाइम में चल रहा है। वही दूसरी अगर हम बात करते हैं PAST PERFECT CONTINUOUS TENSE के बारे में, तो अगर मैं बोलता हूँ I had been teaching since 2006, मैं 2006 से पढ़ा रहा था, तो यहाँ पे एक ऐसे एक्शन के बारे में बताया जा रहा है कि जो पास्ट में शुरू हुआ था। मीन्स अगर मैं बोलता हूँ कि मैं 2006 से पढ़ा रहा था, तो यह एक ऐसे एक्शन के बारे में बता रहा है कि जो पास्ट में स्टार्ट तो था, मीन्स कंटिन्यू तो था, लेकिन प्रेजेंट टाइम लाइन में अब वो चीज़ कंटिन्यू है, इसके बारे में हम बता नहीं सकते। जैसे मान के चलिए अभी टू हंड्रेड ट्वेंटी ट्वेंटी वन चल रहा है, ठीक है। अब मैं बात करता हूँ 2006 से। अगर मैं बोलता हूँ कि मैं 2006 से पढ़ा रहा था, I had been teaching since 2006, means मैं 2006 से पढ़ा रहा था, ठीक है। तो ये एक ऐसा एक्शन है जो सिंपली बता रहा है कि एक्शन जो है वो पास्ट में कंटिन्यू था लेकिन प्रेजेंट टाइम में कंटिन्यू है या नहीं, हो सकता पास्ट में ही ख़त्म हो गया। मीन्स 2006 से पढ़ाते पढ़ाते मान के चलिए 2018 तक पढ़ाया, फिर उसके बाद ख़त्म हो गया एक्शन। क्लियर। नेक्स्ट है वर्ब टेंस। इसमें वर्ब टेंस जो है वो बीन प्लस वर्ब फोर होता है। हम लोगों ने वर्ब टेंस के बारे में पहले ही पढ़ा हुआ है कि सिंपल टेंस है तो वर्ब वन, वर्ब टू या वर्ब फाइव, कंटिन्यूस टेंस से तो हमारा वर्ब फोर, परफेक्ट टेंस से तो हमारा वर्ब थ्री और PERFECT CONTINUOUS TENSE से तो हमारा बीन प्लस वर्ब फोर लगता है।
Now let's talk about auxiliary verb. यहाँ पे ऑक्सिलरी वर्ब कौन सा इस्तेमाल होता है, तो हैड। हम लोगों ने जानना है कि प्रेजेंट टेंस में हमारा अगर ऑक्सिलरी वर्ब हैज़ या हैव है तो इसका पास्ट फॉर्म हो जाता है हमारा हैड। तो अगर हम बात करें PAST PERFECT CONTINUOUS TENSE के बारे में तो हम इसे एसोसिएट कर सकते हैं, जोड़ सकते हैं प्रेजेंट PERFECT CONTINUOUS TENSE में। तो प्रेजेंट PERFECT CONTINUOUS TENSE में अगर हमारा हैज़ हैव था तो बस पास्ट टेंस में हम means PAST PERFECT CONTINUOUS TENSE में हम उसमें हैड का यूज़ करेंगे। एग्जाम्पल कुछ और समझते हैं। I had been working for ten years, मैं दस सालों से काम कर रहा था। तो ये बेसिकली एक ऐसा एक्शन बता रहा है जो पास्ट में स्टार्ट था और पास्ट में ही ख़त्म हो गया। We had been working for ten years, हम लोग दस सालों से काम कर रहे थे। अब काम कर रहे थे that means पास्ट में स्टार्ट हुआ था और पास्ट में ही ख़त्म हो गया है। इसके बारे में हमें प्रेजेंट टाइमलाइन में इसके बारे में जानकारी नहीं है, मीन्स पास्ट में स्टार्ट हुआ, पास्ट में ख़त्म हो गया। वही प्रेजेंट टाइम में होता है तो वहाँ पे हमारा हैड के जगह हैज़ या हैव लगता है according to the subject. You had been working for ten years, तुम दस सालों से काम कर रहे थे। He had been working for ten years, वह दस सालों से काम कर रहा था। She had been working for ten years, वह दस सालों से काम कर रही थी। क्लियर? यह देखिए हम लोगों ने क्या पढ़ा था कि हमारा प्रेजेंट PERFECT CONTINUOUS TENSE में हमारा वर्ब टेंस क्या था, तो बीन प्लस वर्ब फोर, जो कि दोनों के लिए कॉमन होगा क्योंकि हमारा PERFECT CONTINUOUS TENSE दोनों में ही आ रहा है। तो बीन प्लस वर्ब फोर तो दोनों में कॉमन हो गया। अब हम बात करते हैं ऑक्सिलरी वर्ब के बारे में। तो प्रेजेंट टेंस में हमारा ऑक्सिलरी वर्ब जो है वो क्या आता है, हैज़ हैव, और हैज़ हैव का पास्ट फॉर्म होता है हैड। तो यहाँ पे हमारा ऑक्सिलरी वर्ब जो है वो हैज़ हैव से हैड आ गया। तो वही अगर हमारा कॉम्बिनेशन अगर हम बात करते हैं auxiliary verb plus verb tense तो क्या हो जाएगा, हैज़ या फिर हैव होता है। यहाँ पे हैज़ के साथ साथ हैव भी होता है, मीन्स हैज़ बीन, यहाँ देखिए has been plus verb four या फिर have been plus verb four. तो हैज़ और हैव दोनों की जगह क्या लग जाता है, हैड। तो has been plus verb four या फिर had been plus four, has been plus verb four और have been plus verb four की जगह हैज़ और हैव को दोनों रिप्लेस क्या करता है, हैड। हम लोगों ने जाना था कि हैज़ और हैव जो है वो according to the subject use होता है, ठीक है। लेकिन हैड जो है वो हमारा सिंगुलर सब्जेक्ट हो या प्लूरल सब्जेक्ट हो उसके लिए हैड इस्तेमाल करेंगे, और हमारा प्लूरल सब्जेक्ट के लिए हम लोग हैव का इस्तेमाल करते हैं। वही अगर हम बात करें सिंगुलर सब्जेक्ट के बारे में तो वहाँ पे हैज़ का इस्तेमाल किया जाता है। आई भले ही वो हमारा सिंगुलर सब्जेक्ट है लेकिन वो जो है वो हैव इस्तेमाल करता है। क्लियर?
Now let's talk about the difference between present perfect continuous tense and past perfect continuous tense. Present perfect continuous tense और PAST PERFECT CONTINUOUS TENSE के बारे में हम लोग डिफरेंस जानते हैं। जैसे एग्जांपल है इट इज़ यूज, अगर हम बात करते हैं प्रेजेंट PERFECT CONTINUOUS TENSE के बारे में तो it is use to talk about an action that started in past and continued in present time. Means ये प्रेजेंट PERFECT CONTINUOUS TENSE एक ऐसे एक्शन के बारे में बताता है जो पास्ट में शुरू हुआ है और प्रेजेंट टाइम में अभी भी कंटिन्यू है। लेकिन अगर वही हम बात करते हैं PAST PERFECT CONTINUOUS TENSE के लिए तो it is use to talk about an action that started in past and continued in the past time. Means PAST PERFECT CONTINUOUS TENSE जो है वो बेसिकली एक ऐसा एक्शन के बारे में बताता है जो पास्ट में स्टार्ट हुआ था और पास्ट के टाइम में कंटिन्यू था। एग्जाम्पल समझते हैं, I have been working here since 2016। मैं यहाँ पे 2016 से काम कर रहा हूँ और प्रेजेंट टाइम में भी अभी भी काम करते रह रहा हूँ, ठीक है, अभी भी कर रहा हूँ। लेकिन वही दूसरी अगर मैं बोलता हूँ I had been working here since 2016, means मैं यहाँ पे 2016 से काम कर रहा था, काम कर रहा था, अब कर रहे हैं या नहीं उसके बारे में हमें जानकारी नहीं, लेकिन 2016 से तो काम कर रहा था। नेक्स्ट एग्जाम्पल है I have been writing articles on different topic since morning. मैं सुबह से अलग-अलग टॉपिक पे मैं क्या आर्टिकल लिख रहा था। तो ये बता रहा है कि पास्ट में स्टार्ट हुआ था और अभी भी हो सकता है लिख रहा होगा। वही हम बात करते हैं PAST PERFECT CONTINUOUS TENSE के बारे में, तो I had been writing articles on different topic means मैं अलग-अलग टॉपिक पे आर्टिकल लिख रहा था। तो यहाँ पे देखिए पास्ट में स्टार्ट हुआ था, पास्ट में ख़त्म हो गया। लेकिन अगर हम बात करते हैं I have been writing articles on different topic since morning, means मैं सुबह से जो है वो अलग-अलग टॉपिक पे जो है वो मैं टॉपिक लिख रहा हूँ। मीन्स सुबह से लिख रहे थे, अभी भी लिखने का काम कंटिन्यू है, ठीक है। Now let's talk about the difference, means the structure of present perfect tense, sorry present perfect continuous tense and past perfect continuous tense. अगर हम बात करें प्रेजेंट PERFECT CONTINUOUS TENSE के स्ट्रक्चर के बारे में तो मैं क्या होता है, सब्जेक्ट प्लस हैज़ है plus been plus verb four plus other words plus since या फोर प्लस टाइम। टाइम वर्ड को मैंने इसे एक्सक्लूड किया हुआ है ताकि आप जो है वो टाइम वर्ड को क्या होता है कभी-कभी कि हम लोग प्रेजेंट PERFECT CONTINUOUS TENSE में हम लोग बिना टाइम वर्ड के भी हम लोग ऐसे एक्शन को रिप्रेजेंट कर सकते हैं जो हमारे पास्ट में शुरू हुआ है और प्रेजेंट टाइम में भी चल रहा है। क्लियर।
जैसे I have been working since morning, मैं सुबह से काम कर रहा हूँ। तो यहाँ पे देखिए आई हैव बीन वर्किंग आ गया, आई हैव बीन वर्किंग। अगर मैं ऐसे ही बोलता हूँ आई हैव बीन वर्किंग, मैं काम कर रहा हूँ, मीन्स बता रहा है एक ऐसा एक्शन जो पास्ट में स्टार्ट हुआ था और अभी भी चल रहा है। हम लोग जो है वो सिंस और फोर प्लस टाइम का इस्तेमाल इसलिए करते हैं ताकि हम लोग को एग्जैक्ट टाइम पता चल जाए कि किसी तरह का एक्शन जो है कब से शुरू हुआ है। तो इसमें आप जो है वो हमारा since plus four plus time इस्तेमाल कर सकते हो, यूज़ कर सकते हो, जोड़ सकते हो। अगर आप चाहो तो, तो जोड़ लेना, क्योंकि आप लोग जो है वो प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस टेंस को आप अच्छे से पढ़ चुके हो। तो बस डिफरेंस बस ये हो स्ट्रक्चर में कि यहाँ पे अगर हमारा प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस टेंस में हैज़ और हैव है तो उसके जगह बस हैड आ जाता है, बाकी सारा का सारा स्ट्रक्चर जो है वो सेम होता है। Clear? Now let's talk about example of past perfect continuous tense. देखिए I had been working in this factory since 2014, मैं इस फैक्ट्री में 2004 से काम कर रहा था। तो यहाँ पे एक, एक ऐसा एक्शन बता रहा है जो पास्ट में शुरू हुआ था और पास्ट के किसी टाइम में ख़त्म हो गया। हो सकता है फैक्ट्री में काम करने के बाद आप कुछ नया स्टार्ट कर दिया हो। तो ये जो हो गया ये हमारा असर्टिव सेंटेंस हो गया, I had been working in this factory since 2004। तो इसी के साथ असर्टिव सेंटेंस, फिर negative, interrogative, interrogative sentence, double interrogative और डबल इंट्रोगेटिव सेंटेंस, ये सब सारे के सारे होंगे। जैसे I had been working in this factory since morning, sorry since 2004। तो इसका अगर हम नेगेटिव बनाते हैं तो क्या हो जाएगा, I had not been working in this factory since 2004, means मैं इस फैक्ट्री में 2004 से काम नहीं कर रहा हूँ। इसको हम दूसरे तरीके से और बोल सकते हैं, कॉन्ट्रैक्शन किया जाएगा हैड नॉट का हैडंट, तो I hadn't been working in this factory since 2004। Clear? उसके बाद आ जाते हैं हमारा interrogative sentence, had I been working in this factory since 2004, क्या मैं 2004 से इस फैक्ट्री में काम कर रहा हूँ। उसके बाद आ जाता है हमारा इंट्रोगेटिव नेगेटिव, क्या हो जाता है, I had I not been working in this factory 2004, जिसे हम ऐसे बोल सकते हैं hadn't I been working in this factory 2004, means क्या मैं इस फैक्ट्री में 2004 से काम नहीं कर रहा हूँ। वही नेक्स्ट आता है why had I been working in this factory since 2004, ये हो गया हमारा डबल इंट्रोगेटिव नेगेटिव सेंटेंस, मैं इस फैक्ट्री में 2004 से काम क्यों कर रहा हूँ। वही हो जाता है अगर हम बात करते हैं interrogative negative sentence means double interrogative negative sentence के बारे में, तो why had I not been working in this factory since 2004, जिसे हम ऐसे बोल सकते हैं why hadn't I been working in this factory since 2004, means मैं इस फैक्ट्री में 2004 से काम क्यों नहीं कर रहा हूँ। तो यहाँ पे देखिए I had been working in this factory since 2004 means 2004 से मैं इस फैक्ट्री में काम कर रहा हूँ, इसका नेगेटिव हो गया I had not been working in this factory since 2004, जिसे हम ऐसे बोल सकते हैं I hadn't been working in this factory since 2004 means मैं इस फैक्ट्री में 2004 से काम नहीं कर रहा हूँ। Had I been working in this factory since 2004, क्या मैं इस फैक्ट्री में 2004 से काम कर रहा हूँ। Had I not been working in this factory since 2004, क्या मैं इस फैक्ट्री में 2004 से काम नहीं कर रहा हूँ। Why had I been working in this factory 2004, मैं इस फैक्ट्री में 2004 से काम क्यों कर रहा हूँ। Why had I not been working in this factory since 2004, मैं इस फैक्ट्री में 2004 से काम क्यों नहीं कर रहा हूँ। तो ये सब बेसिकली हमारा असर्टिव सेंटेंस, उसका negative sentence, interrogative sentence, interrogative negative sentence, double interrogative sentence and double interrogative negative sentence. Moving further on, so here is the structure of past perfect continuous tense. Past perfect continuous tense का यहाँ पर हमारा स्ट्रक्चर दे दिया है। क्या है? Subject plus had plus been plus verb four plus other words plus since for plus time. ये हो गया हमारा असर्टिव सेंटेंस का क्या? Subject plus had plus been plus verb four. यहाँ पर देखिए, यहाँ हम लोगों ने इस्तेमाल किया है बीन प्लस वर्ब फोर, जो कि हमारा PERFECT CONTINUOUS TENSE के लिए इस्तेमाल किया जाता है। साथ ही साथ हमारा यहाँ पे हैड आ गया, तो ये पास्ट, तो PAST PERFECT CONTINUOUS TENSE, clear. तो असर्टिव से नेगेटिव बनाने के लिए हमने, मैंने आपको क्या बताया था कि हमारा ऑक्सिलरी वर्ब के बाद हमारा नॉट लगता है। यहाँ पे ऑक्सिलरी वर्ब क्या है? हैड, तो हैड के बाद हमारा नॉट लगेगा, तो क्या हो जाएगा? Subject plus had not plus been plus verb four plus object plus since for plus time. वही अगर हम इसे दूसरे तरीके से आप कैसे लिख सकते हैं? Subject plus hadn't plus been plus verb four plus object plus since slash four plus time. वही हम बात करते हैं इंट्रोगेटिव सेंटेंस के बारे में। तो मैंने आपको पहले ही बोला था कि इंट्रोगेटिव सेंटेंस बनाने का सिंपल ट्रिक क्या है कि असर्टिव सेंटेंस में अगर हमारा ऑक्सिलरी वर्ब या फिर जिसे हम हेल्पिंग वर्ब बोलते हैं वो दिया हुआ है, तो ऑक्सिलरी वर्ब और सब्जेक्ट इनका बस जगह को एक्सचेंज कर दीजिए, हमारा इंट्रोगेटिव सेंटेंस बन जाएगा। जैसे देख पा रहे होंगे had plus subject plus been plus verb four plus object plus since for plus time. वह इंट्रोगेटिव नेगेटिव सेंटेंस के साथ सेम चीज़ अप्लाई करना है कि अगर हमारे सेंटेंस में दे दिया हुआ है ऑक्सिलरी वर्ब तो हमको क्या करना पड़ेगा, सब्जेक्ट को ऑक्सिलरी वर्ब के जगह पे और ऑब्जेक्ट और ऑक्सिलरी वर्ब को सब्जेक्ट की जगह पे रख देंगे तो वो हमारा इंट्रोगेटिव नेगेटिव सेंटेंस बन जाएगा। जैसे had plus subject plus not plus been plus verb four plus object plus since for plus time. ये हो गया हमारा इंट्रोगेटिव नेगेटिव सेंटेंस का स्ट्रक्चर।
हम बात करते हैं डबल इंट्रोगेटिव नेगेटिव सेंटेंस के बारे में। तो मैंने आपको पहले बताया, सॉरी, डबल इंट्रोगेटिव सेंटेंस के बारे में। तो डबल इंट्रोगेटिव सेंटेंस के बारे में क्या होता है, इंट्रोगेटिव सेंटेंस के पहले अगर हम लोग डब्ल्यू एच वर्ड जोड़ देते हैं तो वो हमारा हो जाता है डबल इंट्रोगेटिव सेंटेंस। वही अगर हम बात करते हैं इंट्रोगेटिव नेगेटिव सेंटेंस के बारे में, तो इंट्रोगेटिव नेगेटिव सेंटेंस के पहले अगर हम लोग डब्ल्यू एच वर्ड जोड़ देते हैं तो वो हमारा डबल इंट्रोगेटिव नेगेटिव सेंटेंस बन जाता है। आई होप अभी तक आप लोगों को किसी भी तरह की प्रॉब्लम फेस नहीं करना पड़ेगा regarding PAST PERFECT CONTINUOUS TENSE। So हमारी आज के क्लास में हम लोगों ने क्या सीखा, concept of PAST PERFECT CONTINUOUS TENSE, difference between PAST PERFECT CONTINUOUS TENSE and present perfect continuous tense, example of PAST PERFECT CONTINUOUS TENSE and structure of PAST PERFECT CONTINUOUS TENSE. I think our today's video was quite beneficial to you. If you like the video, share it to your friends and SubscribeToOurChannel for latest update. Until then, stay tuned to our channel. Thank you.